वेल्कम बैक टो मैंच चनल दोस्तों कैसे हैं आप लोग आज आप लोगों के लिए एक बहुत ही खास बिजनस आइडिया लेके आया हूं और यह बिजनस आइडिया ऐसा है जो बहुत जादा लोग नहीं कर रहे हैं और इसके अंदर प्रॉफिट मार्जिन भी बहुत जादा है वजह ना करने की है कि लोग इसको बहुत जादा मुश्किल समझते हैं इस होई से करने ही पाते तो आज इस बिजनस के एक्सपर्ट से हम पता करेंगे कि यह बिजनस आप किस तरह कर सकते हैं किस तरह आप इससे अच्छी अर्निंग कमा सकते हैं तो हमारे साथ मौजूद प्रिष्ट है वजह वजाद बाइशाद आप कैसे हैं आप अल्लग शुकर एक्छा तैंक्यू सो मच कि आपने हमें टाइम दिया अब आप इस बिजनस के बारे में बताई हैं और बदाई है कि यह बच्चे जो है वह किस तरह पाले जाते हैं और उनका बिजनस स्थिए किस ये एक special चीज है शितरमुर्ख जिसके अंदर बहुत सारे लोग काम नहीं कर रहे हैं चंद एक लोग कराची के अंदर इसके उपर काम कर रहे हैं शितरमुर्ख का दो साल का जोड़ा होता है जो ब्रीड इंडर बच्चे आप अगर ब्रीडर कराना चाहते हैं शितरमुर्ख की तो उसके लिए एक प्रॉपर फार्मिंग होगी और आप इसके अंडर बच्चे दोनों सेश्ट कर सकते हैं ये जो बच्चे आप देख रहे हैं कि बच्चे जो है 15 दिन से 20 दिन 22 दिन की एज के हैं ये आपको मुक्तलिफ साइज नजर आ रहे होंगे तो ये बच्चे जो लोग फार्म नहीं करना चाते उनके लिए ये बच्चे पर्चेस करके इनको पालें और पालने के बाद बेज दें ये चोटे बच्चे जो है 30 से 35 दार का जोड़ा मिल जाता है जो 20 दिन 22 दिन से महीने तक की उमर का होता है और तक्रीबन 6-7 महीने का ओके जोड़ा बासानी 75 तर 80 दार रुपे में फरॉक्त होता है और जबके ये इतने वक्त ये चंद महीने इनको पालने में इसके उपर वह मुश्किल 10 से 15 दार रुपे खर्चा आता है यानि अगर आप एक जोड़ा लेकर पालते हैं तो आप ब बताईए कि अगर बहुत से लोग जो है जो वीडियो देख रहे हैं हो सकता है वो शौकिया तॉर्पी भी जो है वो इसको एजा पैट रखना चाहें तो उनके लिए बताईए किस तरह वो रख सकते हैं क्योंकि किसी को भी मेरा खाल में इसका एक्स्पिरियंस नहीं होता इ इसमें कोई ऐसी खास मुश्किल नहीं है इनको रखने के लिए आप इसको एक चोटे केज में भी रख सकते हैं उसमें रख सकते हैं एक जोड़ा बासानी और यह जो मुर्गी वाली जो फीड मिलती है यह वो फीड खाते हैं उसके लावा यह दूसर पालक खीरा और जीगर सबजियां भी शौक से खाते हैं और अच्छी ग्रोथ के लिए हम इने विटामन्स वगरत देते हैं जो बासानी परिंदों की किसी भी दुकान पर बजार में दस्तियाब होते हैं तो यानि कि बहुत जादा कोई खास ऐसी फीड नहीं है जो कि आपको कहीं नहीं कोई ऐसा म अच्छा कर लेते हैं मुर्गियों के मुकाबले में अच्छा इसको यह बताइए कि रखने के लिए अब ये बड़े तो हो जाएंगी सही ना कितने टाइम बाद हमें कितनी स्पेस चाहिए होगी अगर आप के पास एक डस्बाई-बारा का कमरा है तो आप आसानी इसके चा अच्छा साल की उमर में जाके ब्रीडिंग स्टार्ट करते हैं अच्छा यह बताइए कि यह जो ब्रीडिंग स्टार्ट करते हैं तो एक वक्त में जैसे कितना कितना टाइम ब्रीशन होता है कितना एग लेक करते हैं सवाल इसके इनकी माद़ा जो है आल्टरनेटिव डे प उसके बाद इनका एक सीजन आएगा अक्तूबर के बाद ये उसके बाद दो से तीन मेहिने नियानी दो बार अंडे देती है और तकरीबन तीन- तीन महीने आल्टरनेटेव एक दिन छोड़के एक अंड़ा देती है इसके मादा आचा और अंड़ा इसका कितने का सेल होता है इसका आंड़ वासानी 1500- 6000 तक मुथलिफ उसमें रता ये माड़ के उपट बड़ करता है उसकी लुकमर्ण और उसकी रहता है और आंड़ हीँडिये टिन 50 से 52 दिन दें यय। इसमें इसकी ठीप हैचिंग में होती है या ठीप माड़ हुद हैच कर नहीं। प्रमड़ को अगर आप हैच करने पर बिठा देंगे तो फिर अंडे देना रोप देगी, 50-52 दिन में एच होता है, क्योंकि इसका इंडे देने का सीज़नी तीन महीन नहीं है, तो अगर आप उसको 12 महीने से जादा अंडे पर बिठा देंगे तो फिर बो लॉस है, तो इसकी जो है वो मशीन में लगवाई जाती है मुक्तलिफ हैच्री कराची में जो रेंट पे के उपार जो है आपका अंड़ा हैच कर देते हैं अच्छा हैच्रिंग के वाले से एक मैं बात बतातू है कि हैच्रिंग की सहुलाद हमारे पास मौज़ूद है अगर कोई शुतर मुफान या और कोई हैच करवाना चाहे तो राप्ता कर सकते हैं अगर यहां पर मैं मैं कर दूं के एक दो हैंडे के लिए आप कॉल ना कीजिए क्योंकि यहां पर वज़ाद बताएंगे शाज़ा बता हैंडे हमारा होलसेल का काम है और हमारी कोई शॉप नहीं है हम लोग फार्मिंग करते हैं हैचिंग करते हैं उसके लावा बाहर से हम चीज़ें मंगवाते हैं तो हमारी होलसेल का काम है और शॉप कीपर्स को सप्लाई है या जो अंडे हमारे कस्टमर हमसे परचेस करते हैं जिसे चकोर कांड़ा, गेनीफॉल कांड़ा, मिस्री कांड़ी हम आप बस बल्क में दस्तियाब होते हैं तो हैचिंग कम से कम यह है कि 50-100 अंडे हो तो उसकी हैचिंग फैसिलिटी मिल जाएगी तो मेरे दोस्तों यह एक बहुत ही बैतरीन बिजनिस है और सबसे अच्छी बात यह है कि इस बिजनिस के अंदर आपको कॉम्पूटिशन बहुत कम मिलता है वैसे तो मैंने कुशिश करिए कि मैं सारे पॉइंट किलियर कर सकूँ पर भी अगर आपके जहन में कुछ सवाल हो तो आप कमेंट के अंदर पूछ सकते हैं एस सुन एस पॉस्योबल हम उसका रिप्लाइज जरूर देंगे वीडियो को लाइक करते हैं और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर दबा दें ताके इसी तरह की यूसफुल बिजनस आइडिया आप लोगों को मिलते रहें नेक्स वीडियो में एक और बहुत ही जबरदस और बहुत ही यूनिक बिजनस आइडिया के साथ आपकी खिट्मत में दुबार आजिर होता हूं जब तक अपना ख्याल रखें टेक कियर